Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। आज bank nifty की एक्सपायरी थी एंड ओवरऑल अगर आप मूव्स देखेंगे ना तो वैसे ही आए जो हमने कल सेटअप में डिस्कस किया था। स्पेशली Nifty में अगर आप देखोगे एग्जैक्ट पिन पॉइंट डेली वही लेवल लगता है जहां से हमने बताया था कि मार्केट में रैली आएगी और एक अच्छी खासी रैली भी आई। रैली bank nifty में भी आई है, लेकिन bank nifty में मूव्स बहुत ही ज़्यादा फास्ट थे तो वहाँ क्लियर एंट्री का मौका नहीं मिला। डिटेल में आज के एक बार इंट्राडे मार्केट देखेंगे एंड अब कल के लिए क्या सेटअप है, कल Nifty की एक्सपायरी है तो Nifty में कैसे ट्रेड्स करने, तो सारी चीज़ों की इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। पहले हम Nifty की ही बात करते हैं। आप देखिए ओपनिंग कहाँ होती है और कहाँ से मार्केट में रैली स्टार्ट हुई आज। 23,300 लेवल सिंपली मैंने अपसाइड आपको ये लेवल बताया था। अगर मार्केट इस लेवल के अबव जाएगी, अगर इस लेवल के अबव है तो मार्केट बुलिश है और मार्केट में रैली आएगी। सिंपली आपको क्लियरली ये मैंने बताया था और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के थ्रू आपको इस रैली को कैच करना है, क्योंकि डेली अगर आप देखोगे ना रैली कहाँ तक आती है वो एक नया लेवल होता है मॉर्निंग में, और पहली कैंडल लेवल पे सपोर्ट लेती है, उसके बाद फिर मार्केट ग्रीन कैंडल भी बनाती है कि मार्केट में हाँ स्ट्रेंथ है, लेवल को मार्केट होल्ड कर रही है। हमने कल डिस्कस किया था इस लेवल के अब बुलिश है। अगर आप रैली में ट्रेड बनाते तो एक डिसेंट 100 पॉइंट्स की रैली आप यहाँ पे सिंपली कैच कर सकते थे और पूरे दिन का बेस्ट ट्रेड यही था। रैली कहाँ तक आएगी नहीं पता है। कल 23, 370, 380 के आसपास जाके मार्केट एक बार रुकी थी। आज 23, 440 तक मार्केट गई है, तो डेली नए लेवल्स तक जा रही है। तो ये लेवल कौन सा बनेगा वो अभी नहीं पता है, तो उसके लिए सिंपली हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करते हैं। अगर आपने यूज़ किया होगा तो बहुत ही अच्छे से आप ये पूरी रैली कैच कर सकते थे। ऑलमोस्ट 100 पॉइंट्स तो आप इजीली कैच कर सकते थे। मूव उससे भी बड़ा है लेकिन 100 पॉइंट्स आप कैच कर सकते थे और एक अच्छा डिसेंट प्रॉफिट आपको यहाँ ज़रूर मिला होगा। उसके बाद मार्केट दोबारा स्लोली डाउन ट्रेंड में आती है और फिर से डे एंड में हम 23,300 दोबारा टेस्ट करते हैं। लेकिन हमारे लिए ट्रेड क्या था, ये रैली, ये bounce back, exact pin point और रैली स्टार्ट होती है उसी लेवल से जो मैंने कल आपको सेटअप पे ट्रेड के लिए बताया था। बहुत ज़्यादा लेवल्स नहीं है अभी मार्केट में, लेकिन हर दिन मार्केट हमारे एंट्री लेवल के आसपास ज़रूर आ जाती है और हमें ट्रेड ज़रूर मिल जाता है। आज भी उस लेवल पे आई और वहीं से ट्रेड मिला। होप आपने Nifty में अच्छे ट्रेड्स बनाए होंगे। bank nifty की बात करें, रैली वहाँ भी आई, लेकिन मैंने आपको पहले ही कहा वहाँ एंट्री बनाना मुश्किल था। अब देखो bank nifty एक बार ओपनिंग पॉजिटिव, लेकिन मॉर्निंग में डिप आता है। अभी मिड में कोई ट्रेड्स नहीं थे। हमारी एंट्री यहाँ पे थी 49,950 से 50,000 का जोन, जब ये जोन ब्रेक होगा तो रैली आएगी, ये डिस्कस किया था। अब ये जोन ब्रेक हुआ है, रैली भी आई है, लेकिन यहाँ पे सडनली कैंडल्स बहुत बड़ी बड़ी बन गई। तो यहाँ पे जो एंट्री थी ना वो बहुत मुश्किल थी, क्योंकि हमारी एंट्री यहाँ पे है ऑलमोस्ट और स्टॉप लॉस काफ़ी बड़ा हो जाता है। जब भी हम लेवल से दूर होते हैं तो मैं आपको कहता हूँ कि ट्रेड अवॉइड कर दो, क्योंकि वहाँ पे स्टॉप लॉस काफ़ी बड़ा हो जाता है। लेवल के जितना पास एंट्री मिले उतनी अच्छी एंट्री होती है। यहाँ पे 180 पॉइंट्स दूर है, वो काफ़ी ज़्यादा दूर हो जाता है मार्केट में। अगर आप एंट्री बनाते भी इस ट्रेड में ट्रेलिंग स्टॉप लॉस से आपको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिलता इसमें, कि उसके बाद फर्दर जो अपमूव आया है काइंड ऑफ आप कॉस्ट पे ही इस ट्रेड से एग्जिट हो जाते, क्योंकि यहाँ सडन मूव आया लेकिन उसके बाद मार्केट थोड़े टाइम बाद ही रिवर्स कर जाती है, ठीक है। और रिवर्सल में फिर हम इसी लेवल पे आ जाते हैं, 960 ये लेवल है, फिर से मैं करेक्ट कर दूँ, 950 नहीं है, 960 पे आए, वहाँ थोड़ा बहुत मार्केट ने सपोर्ट भी लिया और डे एंड में ब्रेक किया, तो यहाँ से थोड़ा बहुत हमें फॉल भी देखने को मिला। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट ट्रेड्स नहीं थे। अगर bank nifty की आज बात करें तो आज ऑलमोस्ट ट्रेड्स bank nifty में नहीं थे कि जो रैली आई वो बहुत सडन थी एंड उसके बाद जो रिवर्सल भी था वो स्लो एंड स्टेडी था, तो लेवल के आसपास ही जाके मार्केट क्लोज हुई है, लेकिन ट्रेड्स नहीं थे आज हमारे सेटअप से bank nifty में। तो चलिए आज की मार्केट तो हो चुकी है, अब कल क्या करना है वो बात करते हैं। पहले Nifty की बात करते हैं। देखिए अभी तक हमारे पास एक ही लेवल था 23,300, लेकिन अब हमारे पास कल एक्सपायरी के लिए लेवल्स हैं। क्या लेवल्स हैं? एवरी फिफ्टीज पे लेवल है। क्या क्या लेवल है ये? 23,350, 23,400, 23,450, लोअर साइड 23,250, 23,200, यानी एवरी फिफ्टीज पे लेवल है सिंपली। अब वही जो एक्सपायरी में हम सेटअप यूज़ करते थे वही सेम सेटअप आपको कल यूज़ करना है। क्या देखना है कि मार्केट की ओपनिंग कहाँ हो रही है। मान लो यहाँ मिड में ओपन होते हैं कहीं, ठीक है, 23,350 से 23,400 नियर बाय के फिफ्टीज़ के लेवल देखने हैं दोनों, जहां भी ओपनिंग हो नियर बाय के फिफ्टीज़ के लेवल देखने हैं। उसके बाद ओपनिंग के बाद क्या लोअर साइड लेवल को ब्रेक कर रहे हैं तो मार्केट का ट्रेंड नेगेटिव है और मार्केट में फॉल आएगा। जैसे यहाँ पे ब्रेक किया तो मार्केट में फॉल आया, सिमिलर फॉल आएगा अगर कल ओपनिंग के बाद लोअर साइड सपोर्ट ब्रेक होता है। और अगर ओपनिंग के बाद अपसाइड लेवल को ब्रेक कर देते हैं तो मार्केट में रैली आएगी और मार्केट बुलिश होगी। तो कल एंट्री बहुत सिंपल और क्लियर है Nifty में, जहां ओपनिंग हो उसके नियर बाय के दोनों फिफ्टीज़ के लेवल देखने हैं आपको, और फिर कौन सा लेवल ब्रेक हो रहा है। जिस डायरेक्शन में मार्केट ब्रेक करे मॉर्निंग में, उसी डायरेक्शन में मार्केट का मूव आएगा और उसी ट्रेंड के साथ आपको ट्रेड्स बनाने हैं और टारगेट के लिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको यूज़ करना है। सिंपल ये कल के लिए Nifty का सेटअप है, कुछ भी कॉम्प्लेक्स नहीं बनाना है, ये सेटअप फॉलो करना है। जैसे आज भी सिंपल था, bank nifty में ऑलमोस्ट ट्रेड्स नहीं मिले, लेकिन Nifty में गजब का ट्रेड था।
एग्जैक्ट लेवल पे थी मार्केट और यहीं से रैली आई। तो सिमिलर कल के लिए ये सिंपल सेटअप है, जो लेवल ब्रेक हो ओपनिंग के बाद रेजिस्टेंस का लेवल ब्रेक होगा तो रैली और सपोर्ट का लेवल ब्रेक होगा तो फॉल। अब ये मैंने बात की है यहाँ ओपनिंग हो, कहीं भी ओपनिंग हो उसके नियर बाई के फिफ्टीज़ के लेवल देखने हैं। मान लो यहाँ ओपनिंग होती है तो रेजिस्टेंस हो जाएगा 23,350, जो उसके अबव लेवल है। मान लो 23,320 पे ओपनिंग हो रही है तो इससे ज़्यादा बड़ा लेवल कौन सा है अबव 23,350, ये ब्रेक होगा तो रैली, और लोअर साइड इससे छोटा लेवल कौन सा है फिफ्टीज़ का 23,300, ये ब्रेक होगा तो मार्केट में फॉल आएगा। सिंपल क्लियर सेटअप है, ओपनिंग के बाद देखना है कौन सी डायरेक्शन में मार्केट लेवल ब्रेक कर रही है। ये सिंपल कल के लिए Nifty का सेटअप है, होप क्लियर है। चार्ट्स पे ये पता लग रहा है ऑप्शन चेन डाटा में क्या हो रहा है, एक बार वो भी देख लेते हैं। एंड विक्स अब काफी लोअर हो चुका है तो प्रीमियम भी कंपैरेटिवली काफी कम हो चुका है। अब कल के लिए अगर ऑप्शन चेन को देखें तो क्या पता लग रहा है, आज रेजिस्टेंस 23,400 पे थी, कल के लिए भी सेम रेजिस्टेंस लेवल है। Two lakh eighty four thousand हुआ है call side, put side one lakh sixteen thousand, तो 1.5 लाख का गैप मिल जाता है। तो 23,400 as per option chain resistance है। और अगर सपोर्ट की बात करें 23,300 पे वीक सपोर्ट है, क्योंकि गैप अभी भी कम है, ठीक है, ऑलमोस्ट 30,000 टू आई का गैप है जो ज़्यादा मैटर नहीं करता है। सपोर्ट जो मिल रहा है वो मिल रहा है 23,200 पे, तो ऑलमोस्ट सिमिलर रेंज है कल के लिए भी 23,200 से 400, इस रेंज में Nifty कल टाइम स्पेंड कर सकता है। और अगर ये रेंज ब्रेक होगी तो बड़े ट्रेंडिंग मूव कल Nifty में एक्सपेक्टेड है, ठीक है। तो मेजर सपोर्ट कल के लिए 23,200 और मेजर रेजिस्टेंस 23,400 लेवल है। ये रेंज ब्रेक होगी तो बड़े मूव्स आएंगे, अदरवाइज इस रेंज में हम टाइम स्पेंड Nifty में कर सकते हैं। अब ये Nifty की बात हुई, bank nifty भी एक बार देख लेते हैं। कल वैसे Nifty की एक्सपायरी है तो मैक्सिमम लोग उसी में ट्रेड करेंगे, लेकिन bank nifty में करना क्या है, सेटअप क्या बता रहा है वो देख लेते हैं एक बार। देखो bank nifty में एक लेवल मैं मार्क करूंगा अभी, आज का जो डे हाई लेवल बना है तो लेवल समझ लेते हैं। 49,960 तो पहला लेवल है ही, ठीक है, यहाँ पे जोन ही मान लेते हैं 50,000 तक, ये भी मैं मार्क कर दूंगा से 50,000, ये जोन है। उसके बाद नया लेवल है 50,230। लोअर साइड सपोर्ट की बात करें 49,500, 49,230 एंड 48,950 से 49,000, ठीक है, ये सारे कल के लिए लेवल्स हैं। ट्रेड बहुत ही सिंपल है, आज भी ट्रेड इसी लेवल से मिला 49,960 से, कल भी इसी लेवल से मिलेगा। अगर इस जोन को हम अपसाइड ब्रेक करते हैं तो रैली आएगी, और कल हमारे पास एक टारगेट भी है, वो है 50,230। ये पहला एक न्यू लेवल दिख रहा है, इस पे मल्टीपल टाइम हम मार्केट काम कर रही है, तो एक न्यू लेवल है जो आप मार्क कर सकते हैं।
अगर कल 50,000 को अपसाइड ब्रेक करते हैं, आपको बुलिश ट्रेड बनाना है, रैली में एंट्री करनी है और टारगेट होगा 50,230 लेवल। सिंपल क्लियर है, 50,000 के अबव मार्केट बुलिश, ये हमारा टारगेट होगा। डाउन साइड 49,500 ब्रेक होगा लोअर साइड तो मार्केट में फॉल आएगा और फॉल में लोअर साइड लेवल्स और टारगेट ये दोनों हमारे होंगे 49,230 और उसके बाद ये जोन है 48,950 से 49,000। ये सिंपल कल के लिए bank nifty का सेटअप है। देखो अभी भी लेवल्स मार्केट में बन रहे हैं, अब कल की एक्सपायरी हो जाएगी और फ्राइडे का trading डे हो जाएगा ना, तो मार्केट प्योरली बहुत अच्छे से सेटल डाउन हो जाएगी और वीकेंड्स पे सारी रिसर्च करके मैं आपको न्यू लेवल्स बता दूंगा। तो दो दिन और आपको इन्हीं लेवल्स को यूज़ करना है, उसके बाद प्रॉपर नए जो लेवल्स मार्केट में बन रहे हैं वो क्लियर हो जाएंगे, कहाँ बन रहे हैं कहाँ नहीं बन रहे हैं, क्या हो रहा है मार्केट में, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो वो डिटेल में वीकेंड पे बात करेंगे। अब कल के लिए ये सिंपल सेटअप है जो आप फॉलो कर सकते हैं। होप सेटअप क्लियर है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना एंड चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करना है, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।